हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और ये जो सैलरी स्लिप आप देख रहे हैं, रेलवे के GROUP D में काम करने वाले कर्मचारी की है और उनको रेलवे में दो साल हो चुका है। अभी इनका तीसरा साल रनिंग है और उनका बेसिक पे अभी उन्नीस हज़ार एक सौ रुपया है। और जब भी इनका इंक्रीमेंट लगेगा तो नेक्स्ट इंक्रीमेंट उनका उन्नीस हज़ार सात सौ रुपया होगा और इसी के हिसाब से जितना भी डीए का परसेंटेज रहेगा उसके हिसाब से सैलरी कैलकुलेट होगी। इनकी सैलरी स्लिप में नाइट ड्यूटी और हाउस रेंट अलाउंस को नहीं लिया है मैंने, क्योंकि इन्होंने क्वार्टर लिया हुआ है तो उनको हाउस रेंट नहीं मिलता है। चलिए अब ज़्यादा लेट नहीं करते हैं और जानते हैं इनके सैलरी स्लिप के बारे में। देखिए, इनका बेसिक पे दो इंक्रीमेंट लगने के बाद उन्नीस हज़ार एक सौ रुपया अभी करंट में चल रहा है और जब भी आगे नेक्स्ट इंक्रीमेंट होगा इनका बेसिक बढ़ जाएगी। जो भी रेलवे कर्मचारी स्टार्टिंग पीरियड में GROUP D में आता है तो उनका बेसिक अट्ठारह हज़ार रुपये से स्टार्ट होता है और वो जैसे उनका कार्यकाल बढ़ते जाएगा बेसिक सैलरी उनकी बढ़ती जाएगी। आज की वीडियो में हम लोग सिर्फ ग्रॉस पे और नेट पे के बारे में ही बात करेंगे, यानी कि कितना उन्होंने कमाया, कितना कटा और हाथ में कितना आया। बात करते हैं अभी डियरनेस अलाउंस की, तो अभी चल रही है फिफ्टी परसेंट, इसलिए उन्नीस हज़ार एक सौ का फिफ्टी परसेंट आठ हज़ार सात सौ छियासी रुपये होते हैं। उसके बाद आपको रेलवे में ट्रांसपोर्ट अलाउंस दिया जाता है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस तेरह सौ चौदह रुपये है, क्योंकि ये कम है, क्योंकि ये GROUP D में अभी काम कर रहे हैं। जैसे इनका प्रमोशन होगा तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी बढ़ जाएगा। और ये नाइट ड्यूटी अलाउंस है सोलह सौ इक्कीस रुपये, जितना यूनिट इनका नाइट बना होगा उनके हिसाब से नाइट ड्यूटी दिया गया है। और ये नेशनल हॉलीडे अलाउंस है, आप छुट्टी के दिन जब काम करते हैं तो अलाउंस आपको मिलती है। चलिए अब बात करते हैं टोटल कटौतियों के बारे में कि सैलरी आने के बाद कितना कितना क्या कटा है। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे तीन हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपया जो है कटौती हुई है और तीन हज़ार एक सौ चौहत्तर रुपये जो कटौती हुई है वो डिडक्शन है जो रेलवे काट लेती है। और ये काटने का कारण क्या है ये देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे, क्योंकि ये आप टोटल सैलरी जितनी बनेगी आपकी, कुछ ना कुछ कटौती या लोन होगा या रिकवरी होगी या आप एल आई सी कराएंगे तो उस सब में कटौतियाँ काटी जाती है। और आप लोग ये देखिए यहाँ पे टोटल कटौतियाँ किस प्रकार से है, रिकवरी यहाँ पे किस चीज़ की हुई है। यहाँ पे एल आई सी आपको दिखाई पड़ रही होगी, रेलवे एम्प्लॉय इंश्योरेंस स्कीम जो है तीस रुपये यहाँ पे कटी हुई है। और न्यू पेंशन स्कीम सत्ताईस सौ नवासी रुपया, जितना आप कमाते हैं बेसिक प्लस डीए जुड़ने के बाद रेलवे जो है टेन परसेंट काट लेती है। और यहाँ पे हाउस रेंट जो है तीन सौ चालीस रुपये दिया गया है।
और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे वाटर चार्जेस वगैरह ये काटे गए हैं। आप रेलवे में होने के बाद अगर किराए के घर में रहते हैं तो आपके लिए बहुत नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि रेलवे के जो क्वार्टर्स होते हैं उसके प्राइस बहुत कम होते हैं, बहुत कम किराया काटती है वो। आपको एच आर ए नहीं दिया जाएगा लेकिन किराया बहुत कम काटती है। पानी के चार्जेस भी बहुत कम होती है, जिससे आप सेविंग जो है कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए इकतीस चौहत्तर जो है टोटल डिडक्शन होने के बाद आपके हाथ में जो है टोटल अट्ठाईस हज़ार इकतीस रुपया आपके हाथ में आया है। और आज की वीडियो में इतना ही, ये सिर्फ नॉलेज पर्पस के लिए था और वैसा लगा कमेंट्स में आपको बताइएगा।